सो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं। बोलोगे सर इंपॉर्टेंट? हाँ बिल्कुल इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के अंदर केटीजी और थर्मोडायनामिक ये दोनों चैप्टर के अंदर मिलने वाला है, इसीलिए इसको थोड़ा ध्यान से समझना। मैं ट्राई करूंगा, हाँ इसके अंदर बहुत सारी चीजें मुझे बतानी है, पर मैं अपनी भावनाओं को कंट्रोल करूंगा, क्योंकि अभी आपके लेवल पे इतनी चीजें नहीं है, क्योंकि अगर आप इनडायरेक्टली मैं इतनी सब चीजें बताऊंगा तो आपके दिमाग को ऐसा जाएगा और ऐसे नीचे चला जाएगा। इसीलिए बस थोड़ी थोड़ी चीजें जो बोलूंगा उसको ध्यान में रखने का ट्राई करना, और इतना भी हार्ड नहीं है यार, बहुत सिंपल सी चीज है, बहुत सिंपल तरीके से बताने का ट्राई करूंगा। फिर अगले साल जब आप जाओगे तो आपको क्लियर होगा, हाँ PRADEEP SIR ने बताया था। अगले साल क्या अभी चाहिए तो जाके उठा के देख लो, वीडियो पड़ा हुआ थर्मोडायनेमिक एंड केटीजी। तो गाइस अब देखो Specific Heat Capacity, आपको Specific Heat Capacity define करने के लिए भी आ सकता है और अगले साल काम आएगा। Specific Heat Capacity होता क्या है सबसे पहले ये मैं बता देता हूं एकदम सिंपल और सरल लैंग्वेज में। अगर मैं आपको बताना चाहूं, देखो एक कोई भी एक, चलो अपने बॉडी को ही ले लेता हूं, क्योंकि मैं तो बहुत ज्यादा कूल हूं, बहुत ज्यादा हॉट हूं, जो भी समझना है। तो मान लो मेरी बॉडी के टेम्परेचर को, मेरी बॉडी के टेम्परेचर को अगर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए, मेरे बॉडी के टेम्परेचर को वन डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए जितने अमाउंट ऑफ हीट की जरूरत पड़ती है उसी को हम क्या बोलते हैं, Specific Heat Capacity. मेरे बॉडी का Specific Heat Capacity मतलब मेरे बॉडी के वन डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितना अमाउंट ऑफ हीट मैंने खाया, मतलब जितना अमाउंट ऑफ हीट मैंने लिया, उसको मेरी बॉडी का क्या बोलेंगे, Specific Heat Capacity. तो हर बॉडी का आपने टेंथ स्टैंडर्ड के अंदर एक, अ, मतलब एक्सपेरिमेंट किया था, अगर याद होगा, उसके अंदर हमने तीन मेटल लिया था। किसको किसको याद है कमेंट में लिखना। आपने देखा था तीनों मेटल का हीट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी क्या थी, अलग अलग। तो सेम चीज मेरे बॉडी का टेम्परेचर अगर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है या एक केल्विन बढ़ाना है तो मुझे जितने, मुझे जितना अमाउंट ऑफ हीट की जरूरत पड़ेगी उसी को मेरे बॉडी का क्या बोलेंगे, Specific Heat Capacity. अब मैंने बढ़ाने की बात की, अब मैं डिक्रीज करने की भी बात करूंगा। मेरे बॉडी के टेम्परेचर को वन डिग्री या वन केल्विन डिक्रीज करने के लिए मेरे बॉडी में से जितना हीट निकाला जाए उसको भी मेरे बॉडी का क्या बोलेंगे, Specific Heat Capacity. समझ में आया, क्लियर कट समझ में आ गया, एकदम सिंपल सा। और अगर मैंने अभी, अगर मैं इसके डेफिनेशन की बात करूं तो सिंपल सा डेफिनेशन है, जिसको जिस तरह से मैं बताऊंगा अगर याद कर लोगे तो दिमाग में फिट हो जाएगा। ये Specific Heat Capacity का ये नोटेशन है, delta Q upon M into delta T. Okay, generally ये बताओ ना, ये आप जब टेंथ स्टैंडर्ड में थे तो आपने कुछ ऐसा किया था, M equal to M into C into delta T, ऐसा वाला एक पढ़ा था। ओके, बस हम यहाँ Specific Heat की बात कर रहे हैं, इसलिए यहाँ सी के जगह क्या हो गया, एस हो गया। सी के जगह क्या हो गया, एस हो गया, बस इतना सा ही काम है। सी के जगह क्या हो गया, एस हो गया। अगर बस इसको, और ये चेंज हो रहा है, हीट चेंज हो रहा है, इसलिए यहाँ डेल्टा क्यू लगा दिया। देखो इस फॉर्मूले को चेंज करें, ये देखो ये डेल्टा क्यू अपने जगह पे ही रहेगा, ये देखो, और ये दोनों डिवाइड में आ गया, एम इंटू डेल्टा टी। हो गया कि नहीं, पुरानी यादें ताजा हो गई होगी, वही तो किया हमने, कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा तो थोड़ी किया। अब अ-, म-, मैं अगर इस डे-, इसके डेफिनेशन की बात करूं तो कैसा होगा, डेल्टा क्यू मतलब अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब या release, amount of heat absorb और release per unit mass with change in temperature, per unit mass with change in temperature, बस खत्म। अब इसके अंदर गाइस Principal Specific Heat आता है, मतलब एक कंडीशन आता है एट ए कांस्टेंट वॉल्यूम और एक कंडीशन आता है एट ए कांस्टेंट प्रेशर। मैं बोल रहा हूँ इसके अंदर मुझे बहुत कुछ चीजें बतानी है, बट मैं अपनी भावनाओं को कंट्रोल करके रखूंगा क्योंकि आपके बुक में इतना सब दिया नहीं है और अभी अगर बताऊंगा तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। फिर भी थोड़ा मैं जरूर बताऊंगा कि इसका मतलब क्या है। मान लो एक मैंने, एक मैंने कंटेनर लिया, उस कंटेनर के अंदर एक पिस्टन लगा हुआ है, पिस्टन लगा हुआ है और मैं इसको हीट दे रहा हूँ। क्या दे रहा हूँ? हीट दे रहा हूँ। अब हीट जब दे रहा हूँ तो अंदर के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका प्रेशर इंक्रीज हो रहा है, पर ये पिस्टन ऊपर नहीं जा रहा है। पिस्टन ऊपर नहीं जा रहा है तो ये जो मॉली जो मॉलिक्यूल्स है उनका डायमेंशन चेंज नहीं हो रहा है, मतलब वो आगे आगे नहीं बढ़ रहे, ये एक्सपांड नहीं हो रहा है, ये अपने जगह पे ही है। जब ये पिस्टन आगे नहीं बढ़ रहा है, ये एक्सपांड नहीं हो रहा है, तो हम इसको बोलेंगे एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम। क्या बोलेंगे इस कंडीशन, जब पिस्टन आगे नहीं बढ़ रहा है, पिस्टन आगे बढ़ता तो वो चेंज इन वॉल्यूम हो जाता, वॉल्यूम चेंज हो रहा है, बट इसके अंदर पिस्टन अपनी जगह पे ही है, तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम। तो ये हो जाएगा हमारा Principal Specific Heat, Principal Specific Heat at a constant volume. सब बाकी सब कुछ सेम है, delta Q upon M into delta T. अगर डेफिनेशन आता है Principal Specific Heat at a constant volume तो कुछ नहीं, देखो क्या बोलोगे, डेल्टा क्यू मतलब क्या होता है बताया मैंने, या तो हीट एब्जॉर्ब करना या तो हीट रिलीज करना। तो अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब और release per unit mass with change in a temperature at a constant volume. Volume मतलब मैंने बताया कि पिस्टन आगे नहीं बढ़ रहा है, डायमेंशन चेंज नहीं हो रहा। अब एसपी मतलब Principal Specific Heat, Principal Specific Heat at a constant pressure, मतलब कहने का मतलब अब इसके अंदर क्या होगा, पिस्टन आगे बढ़ेगा, अब पिस्टन आगे जाएगा बट अंदर के जो मॉलिक्यूल्स है उनका प्रेशर क्या होगा, सेम होगा, उनका प्रेशर चेंज नहीं होगा, बट पिस्टन आगे की तरफ बढ़ रहा है, पिस्टन आगे की तरफ बढ़ रहा है मतलब वॉल्यूम चेंज हो रहा है, बट अंदर के जितने मॉलिक्यूल्स है सभी का प्रेशर क्या है, सेम है, तो इसलिए एसपी होता है। और लिखना वैसे ही है, ये देखो इसको डिफाइन करने के लिए बोला जाए Principal Specific Heat at a constant pressure, तो क्या बोलोगे, अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब और release per unit mass with change in a temperature at a constant pressure. Pressure क्या उस इस कंडीशन के लिए प्रेशर क्या होगा, कांस्टेंट होगा, बिल्कुल एकदम सिंपल। अब बुक के अंदर अपने को एक चीज और दिया है, molar specific heat, molar specific heat. तो देखो इसको भी एकदम सिंपल सा, इस मास के जगह instead of mass, instead of mass we can use number of mole. Mass के जगह अभी तक हम लोग मास लेते थे वन के जी, ऐसा मास वन के जी लेते थे, बट मास के जगह जब हम नंबर ऑफ मोल यूज करने लगे तो उसको बोलते हैं मोलार Specific Heat. क्या बोलते हैं, मोलार Specific Heat. अब देखो यहां फॉर्मूले में क्या हो जाएगा, एन एस के जगह पे सी हो जाएगा क्योंकि हम मोलार Specific Heat की बात कर रहे हैं, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, कुछ भी चेंज होने वाला नहीं है। और आपके बुक में पहले बता दे रहा हूं, आपके बुक में एन यूज नहीं किया, आपके बुक में म्यू यूज किया हुआ है। ये देखो ऐसा, ये देखो म्यू यूज किया, मैं बताऊंगा फॉर्मूला बना के बताऊंगा, बट ये देख लो म्यू यूज किया हुआ है। तो आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पे जाओगे तो जनरली वहां नंबर ऑफ मोल एन ही यूज करोगे, बट यहाँ बुक में ये दिया तो आप ये भी यूज कर सकते हो, और ये जो मैंने बताया वो भी सही है। सर टीचर बोलिए रॉन्ग है तो समझ जाना भाई, समझ जाना, सिस्टम गड़बड़ है। <laughs> तो अब अपने को मोलार Specific Heat आया तो मोलार Specific Heat का साइन ये है, जैसे Specific Heat का ये साइन था वैसे मोलार Specific Heat का साइन ये है। तो मैंने इसको ऐसा ही रखा, वन अपॉन एन ये डिवाइड में आ जाएगा, delta Q upon delta T. Okay, एकदम सिंपल सा, कोई टेंशन नहीं है। ये देखो यहां कहीं ऐसा लिखा होगा मेरे ख्याल से, हाँ मुझे, हाँ एक चीज और अच्छा हुआ मैं यहाँ लिख के आ गया। ये देखो, ये आपको याद रखना है, ऐसा यूनिट ऑफ Specific Heat, ये वाला, ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये यूनिट्स, ये यूनिट्स आपको पूछा जा सकता है, तो ये आपको पता रहना चाहिए इसको। और सामने ये देखो, अगर amount of heat, amount of heat अगर उसके अंदर नंबर ऑफ मोल, मास के जगह नंबर ऑफ मोल अगर हम क्या क्या स्पेसिफाइड किया जा रहा है तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे मोलार Specific Heat. और मोलार Specific Heat का जो साइन होता है सी होता है, ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया। ओके, अब देखो एक चीज और बताऊंगा, सेम टू सेम वैसा ही डेफिनेशन, कुछ भी टेंशन लेने वाली बात नहीं, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं, एकदम सेम टू सेम डेफिनेशन है। देखो यहाँ, अब मैं इसको डिफाइन करूंगा, मैं दूसरा पेज ले लेता हूं। ये देखो, पहले पूरा Q equal to M into C into delta T। अब मैं इसको उसी की तरह चेंज कर दूं, ये हो जाएगा डेल्टा Q, M के जगह पे मोलार Specific Heat है इसलिए N हो जाएगा, और C तो उसी का साइन है डेल्टा T। अब देखो अगर मैं चेंज करना चाहूं तो C अपने जगह पे ही रहेगा, अपने जगह पे ये दोनों डिवाइड में आ जाएगा, तो delta Q upon delta Q upon N into delta T। और ये नंबर ऑफ मोल है, मोल नंबर ऑफ मोल वन लेते हैं, नंबर ऑफ मोल कितना लेते हैं वन। अब ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, इसके अंदर भी दो कंडीशन है, एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम और at a constant pressure. Okay, इसके अंदर भी टोटल दो कंडीशन है। अब डेल्टा क्यू मतलब सर ने बताया अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब और रिलीज, डेल्टा टी मतलब change in a temperature, N मतलब नंबर ऑफ मोल। अब दिखाता हूं, ये देखो, ये देखो, ध्यान से देखो, ये देखो, हम्म, देखो molar specific heat capacity of the gas at a constant volume, at a constant volume, volume constant है, is defined as the quantity of heat absorb और release. Quantity of heat मतलब delta Q, okay, quantity of heat या तो एब्जॉर्ब हो रहा है या रिलीज हो रहा है, फॉर किसके लिए, फॉर द राइज और fall of temperature of one mole of a gas. Okay, gas की बात किया है तो राइज और फॉल, राइज और fall of temperature of one mole of gas through one kelvin और वन डिग्री सेल्सियस। एक मोल का टेम्परेचर जो चेंज हो रहा है, एक मोल का जो टेम्परेचर चेंज हो रहा है एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम पे, उसी को हम क्या बोलेंगे, specific heat at a constant volume. Delta Q amount of heat absorb और रिलीज होना, कितने, कितने का टेम्परेचर चेंज हो रहा है, वन मोल का टेम्परेचर। मैंने बोला एन के जगह पे वन मोल लेना है, क्या लेना है, वन मोल लेना है। तो अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब और release by one mole of a substance to change its temperature, increase और decrease is called molar specific heat at a constant volume. अब इसी के जगह दूसरा सेम टू सेम अगर मैं बात करूं, ये देखो छोटू सा करूं मैं, ये देखो दूसरा सेम टू सेम, ये देखो, ये देखो molar specific heat at a constant pressure, CP delta Q upon N into delta T हो गया। अगर इसके डेफिनेशन की बात करो तो molar specific heat of the gas at a constant pressure is defined as quantity of heat absorb और रिलीज। ओके, या तो, या तो क्या करना, एब्जॉर्ब करना या रिलीज करना, फॉर राइज और fall of temperature of one mole of the gas. एक मोल गैस के टेम्परेचर का इंक्रीज होना या डिक्रीज होना थ्रू वन केल्विन और one degree Celsius when it is at at a constant pressure. एक मोल गैस के टेम्परेचर का इंक्रीज होना या डिक्रीज होना, बट कैसे, कौन से कंडीशन पे, एट अ कांस्टेंट प्रेशर पे, तो इसी को बोलेंगे molar specific heat at a constant pressure. हो गया, ये दोनों चीजें हो गई। बस मैंने बोला कि मास के जगह पे बस हमने क्या ले लिया है, वन मोल ले लिया। तो अब ये रिलेशन, कभी-कभी ये रिलेशन याद रखो, ओके, रिलेशन बिटवीन ये वाला relation between principal and molar specific heat capacity, ये वाला कंडीशन, ये देखो, ये आप सभी को पता है, molar specific heat at a constant pressure दिख रहा है इक्वल टू, ये हमारा मॉलिक्यूलर वेट है। जब मॉलिक्यूलर वेट को हम Principal Specific Heat से मल्टीप्लाई करते हैं देन हमें क्या मिलता है, molar specific heat at a constant pressure. Same चीज ये देखो, ये कंडीशन वॉल्यूम वाला condition, molar specific heat at a constant volume It is a product of it is a product of molecular weight into molecular weight और क्या है specific heat capacity, specific heat capacity. Okay, ये कंडीशन कभी-कभी एग्जाम में आपको पूछा जाता है। और जिस तरह से मैंने बोला कि यूनिट याद रखना है, यूनिट बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये देखो मैंने अभी टिक भी करवाया आपको, एक बार और फिर से दिखा देता हूँ, इसका भी बताना है मेरे को। ये देखो मोलार का, ये देखो, ये एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है। ओके, तो क्लियर, तो specific heat of the gas भी हमने यहाँ कंप्लीट कर दिया दो कंडीशन पे, दोनों कंडीशन पे at a constant volume at a constant pressure. Principle भी हमने बता दिया, principle of specific heat capacity of the gas at a constant volume at a constant pressure. तो भाई ये टॉपिक को मैं यहीं खत्म करता हूँ, एक दो बार सुनो और एग्जाम में इससे रिलेटेड डेफिनेशन आने वाला है उसको दिमाग में फिट करो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।